हम लोग इस वीडियो में कवर अप करने वाले इंटरपोलेशन के बारे में। तो इंटरपोलेशन का जो फॉर्मूला होता है Newton's forward difference interpolation and Newton backward difference interpolation दोनों का फॉर्मूला अलग होता है। बट इसको अगर देखोगे आप तो ये काफ़ी लंबा सा फॉर्मूला आपको लग रहा है, बहुत थोड़ा टफ लग रहा होगा बट इसको मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ जिससे आपको याद रह जाइए। तो न्यूटन इस टॉप इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं Newton's forward difference interpolation only. तो इस टॉपिक को कवर करने के लिए हमें ये फॉर्मूला चाहिए होगा। ये दो फॉर्मूला है। तो पहला जो फॉर्मूला आपको मैं याद करने की ट्रिक दिखाता हूँ गाइस। तो y हमें निकालना रहता है, वाई ज़ीरो प्लस ये s एंड ये s है एंड ये delta of y zero and इसके बाद जो है डेल्टा का स्क्वायर होते जाता है, स्क्वायर क्यूब, तो ये बढ़ते जाती है। और s जो है आपको पहले क्या कर लेना गाइस, वाई ज़ीरो को लिख लेना है, ठीक है, साइड पे वाई ज़ीरो, उसके बाद प्लस लगाना है, ये s लिख देना उसके बाद। उसके बाद जब भी s का टर्म आएगा तो s का टर्म जो है s माइनस वन जुड़ते जाएगा उस पर, तो s, s माइनस वन, इस पर s, s minus one, s minus two, ऐसे इसके बाद वाला जो टर्म रहेगा s, s minus one, s minus two, s minus three, ऐसा करके जुड़ते जाएगा। तो ये हो गया s, s, s minus one, s, इसमें हो गया एस माइनस टू। अब इस पर जो डेल्टा का फैक्ट आता है वो वाई ज़ीरो हर एक में रहता है, y zero, y zero, y zero, right. But इसमें जो चेंजेस आती है वो ये आती है, ये डेल्टा हो गया, डेल्टा का स्क्वायर हो गया, डेल्टा का क्यू आ जाता है, राइट। तो एक एक इंक्रीमेंट होता है। वाई ज़ीरो को छोड़ के, वाई ज़ीरो को अगर अलग से याद कर लो तो ये डेल्टा पहले में होगा, दूसरे में होगा डेल्टा स्क्वायर, तीसरे में होगा डेल्टा का क्यूब। ओके, अब नीचे का जो फैक्टोरियल देख रहे हो ये किस तरह से हम लोग लिखते हैं, अगर डेल्टा के ऊपर पावर है कुछ भी तो उसका फैक्टोरियल, तो डेल्टा के पावर है दो तो दो का फैक्टोरियल, डेल्टा का पावर है तीन तो तीन का फैक्टोरियल। यहाँ पे बोलोगे क्या है, डेल्टा का पावर एक्चुअली वन है तो एक का फैक्टोरियल, एक का फैक्टोरियल, बट एक का फैक्टोरियल क्या होता है गाइस, एक का फैक्टोरियल वन ही होता है, तो इसीलिए वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये फॉर्मूला याद करने का बहुत ही आसान ट्रिक हो गया। मैं और एक बार रिपीट कर देता हूँ, वाई ज़ीरो को अलग से लिख लो पहले, y equals to y zero, फिर प्लस लगाओ, एस लगाओ पहले, फिर प्लस लगा के s minus one, s minus one minus two, है ना, और ये एस हमेशा रहेगा बाहर में एक एस, उसके बाद s minus one, s minus two, तो एक एस कॉमन आ जाएगा और s minus one, s minus two, s minus three ऐसा करके आगे बढ़ते जाएगा। इस पर प्लस डॉट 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 और भी ये सीरीज बढ़ते जाती है आगे, ठीक है। और जो स्क्वायर है डेल्टा का, उसी का, उसका डिनोमिनेटर में उसका पावर हो जाएगा, तो वो भी फैक्टोरियल में आ जाती है। जैसे कि यहाँ पे तीन है तो तीन का फैक्टोरियल, दो है दो का फैक्टोरियल, तो दो का फैक्टोरियल गाइस आपको निकालने आता होगा तो नहीं आता होगा तो ये दो, दो को लिखते हैं दो गुणा एक और तीन को लिखते हैं थ्री गुणा दो गुणा एक, ये होता है फैक्टोरियल निकालने के तरह का। अगर चार को फैक्टोरियल निकालना है तो चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, ये हो गया आपका फैक्टोरियल निकालने का तरीका। तो गाइस ये फॉर्मूला काफ़ी ईजी हो गया आई थिंक, इसको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, न्यूटन्स फॉरवर्ड इंटरपोलेशन फार्मूला। इसका जो बैकवर्ड फार्मूला है वो भी काफ़ी ईजी है, मतलब इसी तरह से है। इसका जो डेल्टा खाली घूम जाता है और वाई ज़ीरो की जगह वाई एन आ जाती है ना, यहाँ पे वाई ज़ीरो है वहाँ पे वाई वाई एन आ जाती है। अभी इस पर नहीं जाते गाइस, अभी इस पर रहते हैं। तो हमें इस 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 फार्मूला में एक एस का वैल्यू हर एक जगह पे है राइट तो एस का वैल्यू निकालने के लिए हमें और एक फार्मूला रहता है छोटा सा, जो कि x equals to x zero S dot h h हो जाता है हाइट एस एच हो जाती है हाइट एंड इसका जो एक्स ज़ीरो हम एक्स ज़ीरो दिया हुआ रहता है एक्स का भी वैल्यू दिया हुआ रहता है तो हम, हमें एक्स एस का वैल्यू मिल जाता है। अगर इन केस हम, हमारे पास एक्स का वैल्यू नहीं हो तो उसका भी क्या होता है गाइस एस का जो ये आता है वैल्यू वो एक्स के बराबर आता है। जैसे कि ये देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे f of x f of x का वैल्यू एक्चुअली है वन पॉइंट फाइव जो कि x equal to one point five होता है। तो एफ़ ऑफ़ एक्स का वैल्यू हो गया वन पॉइंट फाइव तो हमें यहाँ वन पॉइंट फाइव जो है एक्स की जगह पे बैठाना वन पॉइंट फाइव इन केस अगर इस एक्स का वैल्यू ना दिया रहता है किसी किसी क्वेश्चन में दिया नहीं रहता है तो ये एक्स जो है एस के बराबर आता है, जो कि ये है। तो जहाँ जहाँ हमें एस लिखना रहता है फॉर्मूला में, वहाँ एक्स लिख देते हैं इसे। तो ये क्वेश्चन है, उसको हम लोग कवर करेंगे तो हो जाएगा गाइस तो आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन ले लेते हैं हम। तो गाइस हमें क्वेश्चन मिल चुका है, जो कि है एक ग्राफ ऑफ़ फॉर्मू फॉर्मुलेशन सॉरी तो गाइस ये हमारा क्वेश्चन है graph of function is passing through the point zero point seven one one comma sorry ये ज़ीरो पॉइंट सेवन नहीं है ज़ीरो कॉमा सेवन है वन कॉमा टेन है two comma thirteen three comma twenty and four comma forty three तो ये हो गया हमारा पॉइंट्स एग्जाम में भी यही क्वेश्चन आता है। एक्चुअली हम हम इस यहाँ बनाते हैं ना तो हमारे पास यहाँ पे एक टेबल बना हुआ रहता है बट क्वेश्चन पेपर में ऐसा कोई टेबल लोग बनाते नहीं है। तो उस पर क्या होता है, हमें इस तरह से क्वेश्चन लिख के दे देता है। तो इसको हम लोग किस फॉर्म में लिखेंगे, इसको अगर हम लोग लिखना चाहें, है ना, अपने टेबुलर फॉर्मेट में तो उसको इस तरह से लिखते हैं गाइस। पहले तो हम लोग ये ये एक्चुअली हो गया एक्स, ये जितना भी आपको दिख रहा है x x x x, left वाला एक्स है एंड राइट साइड वाला वाई है, तो हम लोग यहाँ पे एक्स लिख देंगे, यहाँ पे वाई लिख देंगे, और लेफ्ट वाला जो है पुट कर देंगे वैल्यू, इस पर ज़ीरो, इस पर वन, इस पर टू, इस ग्रुप में है थ्री, इस ग्रुप में है फोर। तो ये एक्स का वैल्यू हम लोग पुट कर दिए, वाई का वैल्यू उसी तरह से सेवन, दूसरा में है टेन, तीसरा में है थर्टीन, चौथा में है ट्वेंटी टू एंड फिफ्थ वाला में फोर्टी थ्री। तो ये हो गया। ये हम लोग एक टेबल बना रहे हैं जिसको हम लोग बोलते हैं डिफरेंस टेबल, राइट। इसको हम लोग बोलते हैं डिफरेंस टेबल, ओके। अब हमें क्या निकालना है, delta of y, y zero भी बोल सकते हो, डेल्टा ऑफ वाई भी बोल सकते हो, डेल्टा का स्क्वायर वाई, डेल्टा का क्यूब ऑफ वाई, ठीक है। अब हमें इसको कैसे निकालना गाइस, ये जो वाई है ये आपको समझ में आ गया ना? ये वाली चीज़ को किस तरह से लिखें? ये ज़ीरो को इधर बैठा दी, वन को नीचे में, टू को एक्स एक्स वाले रो में, ठीक है, कॉलम में हमें ये बैठाना रहता है। ये सारा चीज़ एक्स है, लेफ़्ट वाला वैल्यू, राइट वाला वाई है। तो वाई की जगह पे ये सात, दस, तेरह, बाईस फोर्टी थ्री। उसके बाद हम लोग इसका डिफरेंस निकालते हैं गाइस, दस माइनस इसको अगर निकालो ऐसे, इसको माइनस इसको, ठीक है, नीचे वाले से ऊपर वाले को माइनस करना, अगर प्लस माइनस है तो उस हिसाब से प्लस माइनस भी एडजस्ट होगा, बैठ जाएगा। तो दस माइनस सात हो जाएगा गाइस तीन, राइट, मैं पेन से पेन से लिख देता हूँ इस पर तीन, तेरह माइनस दस हो जाएगा, तेरह माइनस दस हो जाएगा तीन, ठीक है। उसके बाद इसको माइनस करेंगे तो आ जाएगा गाइस नाइन, और इसको यहाँ से माइनस करेंगे तो ट्वेंटी वन। तो आपको किस तरह से लिखना है गाइस, इसको इस नीचे वाले को और ऊपर वाले को माइनस करना है, यहाँ पे नहीं लिखना है, बीच पे लिखना है, बीच वाला जो खाली पोर्शन है यहाँ पे, इसको और इसको माइनस किए बीच में लिख दिए, इसको और इसको माइनस किए बीच में लिख दिए, इसको और इसको माइनस किए बीच में लिख दिए, ठीक है गाइस। अगर ऊपर वाला बड़ा हो तो हमें नेगेटिव आएगा डेटा एक्चुअली, तो वैल्यू नेगेटिव आएगा तो हमें वैल्यू नेगेटिव ही बैठाना है यहाँ पे। तो अभी तो नेगेटिव नहीं आएगा, तो अभी सेम करते हैं इसको, इसको और इसको माइनस करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा, तीन माइनस तीन ज़ीरो, नाइन से तीन गया छः, एंड इसको ट्वेल्व आ जाएगा गाइस, है ना। अब इसको तो कुछ नहीं करना है, सिक्स माइनस ज़ीरो हो जाएगा सिक्स, यहाँ पे लिखना है six, and twelve minus six six. अब हम डेल्टा फोर भी निकाल लेते हैं क्योंकि ये और भी एक्सटेंड हो रहा है, तो ये सिक्स है, ये भी सिक्स है, सिक्स सिक्स ज़ीरो। तो गाइज ये टेबल बन गया हमारा, डिफरेंस टेबल जिसको बोलते हैं ना, डिफरेंस टेबल इस तरह से बन गया है। तो जिसमें हम लोग इसको इससे माइनस किए हैं, इसको इससे माइनस किए हैं और इसको इससे माइनस किए, राइट, नीचे वाले को ऊपर से माइनस किए हैं। तो गाइज यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, यहाँ का कुछ वैल्यू हमें पता होना चाहिए, जो कि इसको एक्स ज़ीरो बोलते हैं, इसको वाई ज़ीरो बोलते हैं क्योंकि ये वाई वाले कॉलम पे वाई ज़ीरो एक्स ज़ीरो, ठीक है। और ये एक्स का जो सीक्वेंस चल रहा है इसका एक डिफरेंस होता है, तो इसको अगर देखें तो ये एक, इसका भी डिफरेंस निकलेगा एक, इसका भी डिफरेंस निकलेगा एक, तो हमारे पास जो एच हो गया, एच इक्वल्स टू वन हो जाता है गाइस यहाँ पे। तो एक्स का जो डिफरेंसेस है वो एच, एच का वैल्यू हो जाता है, तो एच इक्वल्स टू जो हाइट है, हाइट हो गया एच इक्वल्स टू हाइट, ठीक है। और हमारे पास अभी निकल के आया है वाई ज़ीरो, तो Y zero is equals to seven है ना, और एक्स ज़ीरो का भी वैल्यू है ज़ीरो, तो हालांकि एक्स ज़ीरो का वैल्यू हमें ज़रूरत नहीं होगा आगे में। और उसके बाद हमें अभी क्या निकाल लेना है गाइस, इस पर एक्स का वैल्यू निकालना है, तो हमें एक्स का वैल्यू कुछ फॉर्मूला पता है, x is equals to x zero plus S dot H है ना, ये फॉर्मूला हो गया।
इससे हमें एस का वैल्यू मिल जाएगा एस का। तो इसमें अगर बैठा हूँ एक्स का एक्स का वैल्यू हमारे पास अब गिवन नहीं है right find the function f of x तो एक्स का वैल्यू हमारे पास नहीं है तो हम लोग एक्स की जगह पे एक्स ही लिख देंगे। एक्स का वैल्यू अगर गिवन रहता तो उसका, मान लीजिए एक्स का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव रहता तो उसका वैल्यू निकल, लिख देते हम लोग, बट अभी है नहीं तो एक्स ही लिख देंगे। एक्स ऑफ़ ज़ीरो हम लोग इधर निकाले हैं ज़ीरो है ना? एक्स ऑफ़ ज़ीरो गाइज़ ये यहाँ से निकला है। एक्स का जो पहला डेटा है उसको, ठीक है? एंड प्लस डालेंगे। एस का वैल्यू हमारे पास नहीं है बट एच का वैल्यू जो है वन है। एच का जो है वो हाइट होता है। हाइट हमेशा वन टू ऐसे ही करके निकलता है। तो मैक्सिमम केस में वो वन ही रहता है। तो ये वन हो गया गाइज़ तो एक्स का वैल्यू अगर देखें तो हम लोग यहाँ ज़ीरो को हट जाने दो एंड एक्स मल्टीप्लाई में वन होगा तो आपका एस हो जाएगा। ठीक है तो इससे हमारा क्या निकल रहा है? एस का जो वैल्यू है एक्स आ गया राइट तो हमारे पास एस का वैल्यू निकल गया। एस के जगह पे हम लोग एक्स पुट कर देंगे। तो गाइस हमें एस का वैल्यू मिल गया एक्स अब आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। यहाँ पे हमने लिखा है पेंसिल लेता हूँ। Hence the hence the Newton's forward difference interpolation formula we have तो हमें न्यू न्यूटन का forward difference interpolation से हमारा जो फॉर्मूला है, वो हम लिख, हमने लिख दिया नीचे पे, जो कि y equals to y zero पहले अलग अलग लो। एस उसके बाद s minus one s minus two ऐसा करके जा रहा है। Delta delta y delta square y delta cube y और नीचे में अगर डेल्टा का पावर थ्री है तो थ्री टू है तो टू नीचे में factorial actually two and three and इसका डेल्टा का पावर वन है तो वन का फैक्टोरियल वन ही होता है। तो इस तरह से हम लोग फॉर्मूला लिख लिए, अब इस पर वैल्यू पुट करेंगे। हमारे पास सभी वैल्यूज़ हैं क्योंकि हमने वो निकाल रखा है यहाँ पे, है ना राइट यहाँ से हम लोग सभी वैल्यूज़ पुट करेंगे। तो पहला जो है वैल्यू तो वाई ज़ीरो वाई ज़ीरो का वैल्यू सेवन है। तो यहाँ पे हम लोग y equals to y zero हो गया seven plus s multiply s s का वैल्यू कितना है गाइस एस का वैल्यू एक्स तो एक्स लिख दो। यहाँ पे एक्स लिख देना है and delta y delta y हमें यहाँ से लिख देना है डेल्टा वाई थ्री ठीक है गाइज़ समझ में आ रही है? डेल्टा वाई यहाँ से उठाना है थ्री एंड प्लस लिख देना है फिर से। एस का वैल्यू है x bracket x minus one s का वैल्यू पुट कर रहे हैं यहाँ पे। Delta square y delta square y कहाँ है? डेल्टा स्क्वायर वाई ज़ीरो है गाइस मतलब ये बोलो पूरा टर्म जो है, ये पूरा टर्म ही ज़ीरो हो जाएगा। हालाँकि हमारे पास टू का फैक्टोरियल भी नीचे आता है, क्योंकि इस पर डेल्टा स्क्वायर है तो टू का फैक्टोरियल बट वाई का डेल्टा स्क्वायर वाई का वैल्यू ज़ीरो आया, इसलिए हम इसको यहाँ पे ज़ीरो लिख दिए, ठीक है। अब ये पूरा टर्म जो है ज़ीरो हो जाएगा। उसके बाद एस का वैल्यू फिर से एस का वैल्यू हो जाएगा x bracket x minus one and x minus two ठीक है। उसके बाद डेल्टा क्यू निकालना हमें। डेल्टा क्यू क्या है? डेल्टा क्यू वाई है सिक्स मल्टीप्लाई में सिक्स डिवाइडेड बाई डेल्टा क्यू का वैल्यू हमें निकाले हैं तो थ्री का फैक्टोरियल, उसके बाद प्लस देके डेल्टा फोर, डेल्टा फोर आएगा इसके बाद, तो डेल्टा फोर का वैल्यू ज़ीरो है तो हमें आगे बढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब इसको अगर कैलकुलेशन कर दें, इस कैलकुलेशन को अगर सिंप्लीफाई करें तो seven plus three x plus ये, ये तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई हो गया, पूरा टर्म ही ज़ीरो हो गया, तो ज़ीरो प्लस एक्स हो गया एक्स, अच्छा इसमें यहाँ सिक्स लिख देते हैं, अच्छा सिक्स नहीं नहीं सिक्स नहीं लिखते गाइज, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे x, x minus one, x minus two as it is लिख देते हैं। उसके बाद ये सिक्स लिख के नीचे में जो फैक्टोरियल होता है उसको तोड़ेंगे तो थ्री टू वन, तीन का फैक्टोरियल तीन दो एक आता है, तो ये सिक्स के साथ कट जाएगा, राइट, कैंसिल हो जाएगा, तो seven plus three x plus zero, sorry फिर से हम लोग इसको लिख रहे हैं, कोई इशू नहीं है। एक्स क्यू एक्स से मल्टीप्लाई करना है, इसको, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, तो एक्स स्क्वायर, उसके बाद गाइस इसको देख लेते हैं, x square minus two x, okay. उसके बाद इसको मल्टीप्लाई करो माइनस एक्स, इस माइनस माइनस वन को एक्स से मल्टीप्लाई करें माइनस एक्स, माइन अब माइनस वन को माइनस टू से, minus minus plus plus two, right, ये हो गया इतना, ये तो कट गया। अब हम लोग कुछ इस तरह से seven plus three x, zero को नहीं लिखेंगे, अब एक्स एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स क्यू माइनस हो जाएगा three x square plus two x, है ना। उसके बाद इसको हम लोग अगर सिंप्लीफाई करें तो x cube minus three x square, अच्छे से लिखेंगे हम लोग इसको। उसके बाद यहाँ प्लस थ्री एक्स है ये वाला को, और इसको जोड़ दो प्लस टू एक्स और प्लस सेवन, तो यहाँ हमारा क्या बन जाता है x cube minus three x square, ये दोनों सेम टर्म है तो इसको जोड़ दो फाइव एक्स प्लस सेवन, ये हमारा आंसर हो गया गाइस, ठीक है। तो गाइस वीडियो को पॉज करके आप यहाँ से लिख सकते हो। इस, इस क्वेश्चन से हम लोग क्या सीख रहे हैं, हमारे पास अगर x का वैल्यू नहीं है, x का वैल्यू अगर नहीं है इस क्वेश्चन में हमारे पास, तो हम लोग x का वैल्यू निकालने के लिए ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं, जो कि s equals to x आ जाता है लास्ट में, क्योंकि सारा टर्म ऐसा है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग अगर शुरू से देखें तो ज़ीरो यहाँ पे बैठाना है, ये सारा, ये सारा x का वैल्यू है, तो ज़ीरो वन, यहाँ से टू, यहाँ से थ्री और यहाँ पे फोर। हाइट निकालना है तो इन दोनों का गैप h आ जाता है, हाइट इन दोनों का गैप, तो गैप हो गया है हाइट वन ऑलवेज, ठीक है। और इस उसके बाद वाई का वैल्यू अगर निकालना है next delta y delta square y delta cube y का वैल्यू अगर निकालना है तो नीचे का माइनस ऊपर का जो टर्म है उसको माइनस करते जाओ और बीच में लिखते जाओ। और उसी तरह से आगे में बढ़ना है तो इन दोनों का माइनस करके यहाँ, इन दोनों का माइनस करके यहाँ, इन दोनों का माइनस करके ये। अब इन दोनों का माइनस करके ये आएगा, इन दोनों का माइनस करके ये आएगा। और डेल्टा को delta delta square, delta cube, delta four ऐसा ऐसा पावर में लिख सकते हो। ठीक है, उसके बाद फार्मूला याद करने के तो तरीके मैं बता दिया हूँ। और फार्मूला में एस का वैल्यू जो है वो पुट करना है एंड डेल्टा वाई ज़ीरो का जो यहाँ से वैल्यू उठा के डेल्टा वाई ज़ीरो का, ठीक है, डेल्टा वाई का वैल्यू यहाँ से पुट कर देना है। डेल्टा क्यू, डेल्टा स्क्वायर का ये वाला वैल्यू हो गया डेल्टा स्क्वायर, और ये डेल्टा क्यू का वैल्यू हो गया ये वाला। डेल्टा फोर्थ का वैल्यू तो ज़ीरो है, इसीलिए आगे वाला टर्म ज़ीरो हो जाएगा, और इसीलिए इतना दूर निकाले। ये कैलकुलेशन करने के बाद ओवरऑल ये आया। तो आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पे लिख सकते हो गाइस, ठीक है। इसी तरह से और एक पॉइंट हम लोग कवर करते हैं टॉपिक, मतलब ये इसी क्वेश्चन का फॉरवर्ड, न्यूटन्स का फॉरवर्ड मेथड यूज़ करके, इंटरपोलेशन मेथड यूज़ करके। तो गाइस इसमें ये वाले क्वेश्चन में एक टेबल हमें दे दिया गया है जिसमें एक्स और वाई का वैल्यू दे दिया है एंड इसमें लिख दिया है फाइंड एफ ऑफ 1.5। तो एफ का जो एफ ऑफ एक्स का जो एक्स का वैल्यू है 1.5 हमारे पास दिया गया है क्वेश्चन में ही। इससे पहले वाले क्वेश्चन में वो वैल्यू नहीं दिया गया था एक्स ऑफ एक्स का वैल्यू। तो एक्स का वैल्यू हमें गिवन है, तो हमें क्या करना है गाइस आगे में, तो अभी हम लोग लिखेंगे we have x equals to one point five right, and इसको जो ये एक्स वाला जो टर्म है यहाँ से हम लोग उठा लेंगे। ये हो गया actually x of zero right, क्योंकि ये एक्स का वैल्यू है तो एक्स ऑफ ज़ीरो जो पहला वाला है वो एक्स ऑफ ज़ीरो है और ये हो गया वाई ऑफ ज़ीरो, ठीक है, ये हो गया वाई ऑफ ज़ीरो, ये एक्स ऑफ ज़ीरो ये वाई ऑफ ज़ीरो। तो एक्स ऑफ ज़ीरो को एफ एक्स ऑफ ज़ीरो का वैल्यू हमें गिवन है वन एंड हाइट, हाइट जैसा कि मैंने कहा है इसका डिफरेंस अगर निकालोगे एक्स का तो वन आएगा। वो मैक्सिमम केस में वन ही रहता है, कभी कभी फाइव कभी कभी टू भी रह सकता है, ठीक है गाइस। तो we have this things and हमें यहाँ पे एक्स का फॉर्मूला uh, लगाना पड़ेगा। तो एस निकालने के लिए एक्स का फॉर्मूला हम लोग लगाते हैं, x equals to x of zero plus s into h है ना। तो एक्स का वैल्यू हमें, ये फॉर्मूला है गाइस, हम लोग जैसे कि पहले भी देख चुके हैं। तो एक्स का वैल्यू है वन पॉइंट फाइव, इसी से हमें एस का वैल्यू निकलेगी। तो एक्स एक्स ऑफ ज़ीरो है वन प्लस एस लिख दो एंड एच का वैल्यू वन है, राइट। तो इस कुछ इस तरह से है, one point five is equals to आपका आ गया वन प्लस एस। तो एस को रख देंगे इधर, उसको भेज देंगे उधर, वन पॉइंट फाइव इस वन को उधर भेज दो तो माइनस में हो जाएगा माइनस वन, तो हमें एक्स एस का वैल्यू मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव, है ना। तो ये हो गया हमारे पास एस का वैल्यू जो कि हमें फॉर्मूला में नीडेड होती है एस का वैल्यू। एंड उसके बाद हमें वो डिफरेंस टेबल बनाना है गाइस।
तो यहाँ पे मैंने लिख लिया X Y delta of Y delta of Y delta square Y delta cube Y delta four का वाई ठीक है, अब मुझे एक्स का वैल्यू टेबल से पुट कर देना one two three four line से। तो कर लेते वो। तो टेबल से मैंने one two three four five put कर लिया है एक्स का वैल्यू एंड वाई का वैल्यू भी सेम पुट कर लेता हूँ। वन फाइव है ट्वेंटी टू है फिफ्टी है एंड नाइन्टी है गाइस ठीक है। तो ये हो गया एंड इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं? इसका वैल्यू निकालना है डेल्टा वाई का तो इन दोनों को माइनस करेंगे राइट तो हमारे पास हो जाएगा फोर इसको नेगेटिव इसको और इसको माइनस करो, इसको और इसको माइनस तो seventeen fifty minus twenty two हो जाएगा twenty eight ninety minus fifty हो जाएगा फोर्टी राइट तो ये हो गया हमारा delta Y and delta square Y का वैल्यू निकालना है, इसको माइनस इसको माइनस इसको नीचे से ऊपर को माइनस कर देना गाइस तो हमारे पास निकल जाएगा तेरह, ग्यारह, इसमें बारह। फिर इसको माइनस इसको तो हमारे पास ऊपर वाला बड़ा है राइट तेरह बड़ा है वो इलेवन से तो हमें आ जाएगा माइनस टू क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग लिखें इलेवन माइनस थर्टीन तो टू आएगा, लेकिन माइनस में आएगा, है ना? तो वही वाला लिख दिया हूँ। अब ऊपर वाला छोटा है तो बारह माइनस ग्यारह मतलब एक एक आ गया, और इसको माइनस करेंगे इससे तो अगर वन को माइनस वन को माइनस करो ऊपर वाले एलिमेंट से माइनस टू मतलब माइनस माइनस प्लस है ना? तो हमारे पास आ जाएगा थ्री लेकिन प्लस में आएगा। तो ये हो गया कुछ इस तरह से। तो हमारा ये एक्स ऑफ़ ज़ीरो है वाई ऑफ़ ज़ीरो ठीक है? बाकी ये वैल्यू इसका है, ये वैल्यू इसका, ये वैल्यू इसका, ठीक है? ये वैल्यू इसका। तो इसको हम लोग फार्मूला में पुट करते हैं। तो Newton forward interpolation का फार्मूला हमने लिख लिया है, जो कि हमें ऑलरेडी पता है। अब हम लोग इसमें इसका वैल्यू पुट करने वाले हैं। वाई ज़ीरो का वैल्यू हो गया गाइस वन प्लस एस का वैल्यू हो गया हमारे पास कितना आया? ज़ीरो पॉइंट फाइव है ना? ज़ीरो पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करो। Delta Y zero delta Y zero क्या है? डेल्टा वाई ज़ीरो ये वाला है फोर ठीक है, फिर प्लस फिर एस को दो ज़ीरो पॉइंट फाइव फिर S minus one zero point five minus one delta square sorry ये स्क्वायर है डेल्टा स्क्वायर वाई तो डेल्टा स्क्वायर वाई ये वाला है, तेरह है, गुना तेरह है ना, लेकिन डेल्टा में स्क्वायर था तो नीचे में आपका टू का फैक्टोरियल आ जाएगा। उसके बाद फिर प्लस फिर वही वाली zero point five zero point five minus one zero point five minus two आएगा, इस पर माइनस टू है, एस का एस माइनस टू है ना तो zero point five minus two. उसके बाद delta Q Y, delta Q delta Q Y का वैल्यू है माइनस टू क्योंकि ये डेल्टा क्यू था तो नीचे में फैक्टोरियल ऑफ़ थ्री अब आगे में इसी तरह से डॉट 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 चलते रहेगा। एंड इसको हम लोग अगर सॉल्व करेगा इस तो हमारे पास कुछ इस तरह से आ जाएगा। वन प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे गाइस तो आ जाएगा टू राइट उसके बाद इसको कैलकुलेट करेंगे। इस पूरी चीज़ को अगर कैलकुलेट करें तो थ्री पॉइंट टू फाइव आ जाएगा एंड नीचे में आ जाएगा टू टू इंटू वन क्योंकि ये फैक्टोरियल करेंगे तो टू इंटू वन आएगा राइट तो two into one is equals to two ही होता है। फिर प्लस देंगे, फिर ये वाले चीज़ को अगर कैलकुलेट करें तो आपको गाइस आ जाएगा zero point seven five divide by three into two into one और यहाँ पे जो टू है, इसको कैलकुलेशन करने के बाद ये टू से मल्टीप्लाई भी करना पड़ता है तो इतना आ जाएगा। और नीचे में इसको फैक्टोरियल को तोड़ दिएगा इस, ठीक है। अब हम लोग वन लिख देंगे यहाँ पे, टू भी आ गया। इसको अगर कैलकुलेट करेंगे डिवाइड तो one point six two five ये आएगा। और इसको मल्टीप्लाई करके इसको अगर डिवाइड करें तो ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव आएगा, राइट। तो ये सब करने के लिए हमारे पास एक्चुअली कैलकुलेटर है, ये वाला साइंटिफिक कैलकुलेटर, इसको यूज़ करना पड़ता है इस एग्ज़ाम में ये अलाउड होता है आपके लिए। तो ये सारा कैलकुलेशन इतना पॉसिबल नहीं है, इतना बड़े बड़े कैलकुलेशंस, तो इसके लिए ये वाले साइंटिफिक कैलकुलेटर आपको लेके जाना पड़ेगा एग्ज़ाम में। ये अलाउड होता है एग्ज़ाम एग्ज़ाम में, मोबाइल अलाउड नहीं करेगा गाइस, ये साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउ होता है। तो ये सारा चीज़ें हैं जो कि आपको मतलब करने के लिए थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, बट हो जाता है। उसके बाद इसका जो ओवरऑल वैल्यू आएगा ये, और ये आपका फाइनल वैल्यू आ जाएगा गाइस। तो ये हो गया न्यूटन्स का फॉरवर्ड डिफरेंस इंटरपोलेशन फार्मूला, जिसको हम लोग डेल्टा भी बोलते हैं। और इसका जो बैकवर्ड इंटरपोलेशन फार्मूला है वो अलग होता है, उसको उल्टा, डेल्टा को उल्टा कर दिया जाता है उस पर। तो ऐसा इस तरह से होता है गाइस। आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करे समझने में, समझाने में, क्योंकि ये बहुत ही ईजी टॉपिक है एक। तो इसका जो नेक्स्ट वीडियो हम लोग बनाने वाले हैं उसमें हमें वो कवर अप करना है न्यूटन्स का फॉरवर्ड जो होता है, सॉरी हाँ, जो बैकवर्ड फार्मूला होता है वो वाली, उसको कवर अप कर लेंगे। तो इसको अगर आपको ये लिखना है गाइज तो मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ से लिख लीजिए आप, वीडियो को पॉज करके थोड़ा सा, यहाँ पे वीडियो पॉज करके आप इसका टेबल बना सकते हैं, ठीक है। डिफरेंस टेबल ये वाला रहा, ये इसका एस का वैल्यू निकाल रहे हैं हम लोग, डिफरेंस टेबल। ये क्वेश्चन में ये अगर f of f of x अगर दिया रहा वैल्यू तो ये एक्स का वैल्यू थोड़ा हमें पुट करना रहता है, अगर नहीं रहा तो इससे पहले वाला जो मेथड किए थे इसी वीडियो में वो अप्लाई होगा। तो हालांकि मेथड थोड़ा सेम है, मतलब पूरा ही सेम है, खाली ये एक्स का वैल्यू निकालना है हमें, ताकि एस का जो है एक्स का वैल्यू पुट करके एस का वैल्यू निकालना है, और एस का वैल्यू हमें यहाँ पे फॉर्मूला में लगा देना है, राइट। तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हो ये लीजिए, मैं इसको फोकस बना दिया हूँ और फिर से अभी लिख के इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लो। पॉज कर लीजिए एक बार वीडियो को एंड यहाँ पे एक बार। ठीक है गाइस, I think कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you guys.